Guys, time is about twelve thirty और आज मंडे है, लॉन्ग वीकेंड के बाद। तो मंडे को जनरली मैं ट्रेड करता हूँ Finnifty या निफ्टी। तो मैं आज Finnifty ट्रेड करने की सोची, ठीक है, क्योंकि मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन करता हूँ, आराम से वीडियो देखो आप। देखो ये डेली का चार्ट है, राइट। डेली में अगर आप देखो तो मार्केट हमारे को पहले से लगभग लगभग 4.5% का मूव्स दे चुकी है, ठीक है। तो इतने बड़े मूव के बाद मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कुछ कंसोलिडेशन, कुछ प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ा सा एक समझ रहे हो, थोड़ा सा साइडवेज मार्केट। तो क्या हुआ, मार्केट सुबह आज खुली फ्लैट। फ्लैट खुलने के बाद मैंने बनाई एक वाइड स्ट्रैंगल। क्यों बनाई वाइड स्ट्रैंगल, ये समझो। इतने बड़े मूव के बाद आपको क्या एक्सपेक्टेड है? आपको एक्सपेक्टेड है कि मार्केट एक रेंज में रहेगी, राइट। तो उस रेंज को आपको उस रेंज का एडवांटेज उठाना है। वो रेंज का एडवांटेज उठाने के लिए मैंने सुबह सुबह जो पोजीशन बेची पहली अपनी, वो बेची है। ये, ये पुरानी पोजीशन है जो मैं कैरी करके गया था मार्जिन ब्लॉक करने के लिए, जो क्वार्टरली सेटलमेंट में हेल्प करी, ठीक है। बेची मैंने 18650, 18250। अगर आप आओ 18650 हो गए, ये ये हो गया 18650, ये हो गया 18250, तो काफ़ी बड़ी रेंज है, राइट। 400 पॉइंट्स की रेंज हो गई। और उसके बाद I sold, ये चलती रही ट्रेड। उसके बाद इनसाइड हेजेस बाय करी है लगभग लगभग 20 मिनट के बाद, ठीक है। थोड़ा सा प्रॉफिट होने के बाद इनसाइड हेजेस बाय कर ली, क्योंकि Finnifty थोड़ा ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। कम प्रीमियम्स के अंदर जब ऐसे मूव्स आते हैं ना, तो वो एक एक साइड को टेस्ट करते हैं। जैसे एक साइड दस रुपये से तीस की हो जाएगी और दूसरी साइड दस रुपये से पाँच की, तो वो आप मैनेज नहीं कर सकते। उसके बाद मैं कॉल को नीचे लाया हूँ, कॉल को नीचे लाया मैं यहाँ पर 550 पर, डे हाई के ऊपर वाली सब रेजिस्टेंस पे। और उसके बाद कोई एडजस्टमेंट नहीं करी। उसके बाद पोजीशन को मैंने पहली बार क्लोज करा है अराउंड 1156 के आसपास, जब मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो क्या था, पहली पोजीशन में आ, हमारा प्रॉफिट हुआ लगभग लगभग सिक्स सेवन थाउजेंड के आसपास हम घूम रहे थे। उसके बाद मैंने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लिया अराउंड फोर थाउजेंड। तो फिर जो आखिर में आके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लिया that was about four thousand, ठीक है। और उसके बाद अगर आप देखो तो मैं आ, सच बोलूँ तो मैं आज थोड़ा सा ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड था, क्योंकि पता नहीं कोई रीज़न नहीं होता, मेंटली आप फ्रस्ट्रेटेड होते हो। तो अगर आप देखो तो मैंने पहले एग्जिट करा 1156 पे, फिर चार मिनट बाद फिर से सेम पोजीशन एंटर कर ली। मुझे कुछ गुस्सा आ रहा था कि मैंने क्यों एग्जिट कर ली, तो आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन मैंने दोबारा एंटर कर ली पोजीशन। और दोबारा एंटर करने पे कुछ लॉस नहीं हुआ, विद इन टू मिनट्स मैंने क्लोज कर दी, क्योंकि मेरे को रियलाइज़ हुआ कि मैं आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन कर रहा हूँ, मेरा कोई प्रॉपर प्लान नहीं है। जो मेरा रूल था कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया, उस पर मुझे एग्जिट लेना है तो लेना है, तो मैंने ले ली फिर से दोबारा एग्जिट। अभी फ़िलहाल एक पोजीशन रनिंग है, ठीक है, Finnifty के अंदर काफ़ी सेफ है बट रिवॉर्डिंग है। अगर आप देखो मैंने 18550 की कॉल बेच रखी है और 18600 से हेज कर रखा है, तो 50 पॉइंट से हेज कर रखा है। तो इससे क्या होता है, अगर कोई बड़ा मूव आता है अपसाइड पे तो दोनों इंक्रीज होंगी, ठीक है, दोनों लगभग लगभग सेम उससे इंक्रीज होंगी, तो ज़्यादा लॉस नहीं होगा।
और डाउन मूव पे दोनों क्रैश होंगी, ये थोड़ी तेज़ होगी, ये थोड़ी सी कम होगी। और अगर आप इसका कैलकुलेट करो तो हमारे को इसके अंदर दस पॉइंट मिल रहे हैं, दस point on thousand quantities ten thousand rupees. तो लगभग लगभग मोटा मोटी आधा परसेंट निकल जाएगा अगर मैं ये मार्केट डे हाई क्रॉस नहीं करती और डे हाई के नीचे नीचे ट्रेड करती रहती है तो। और ऐसे ही ट्रेड करती रही तो मे बी मैं कैरी करूँगा, मे बी नॉट, वो मैं आप। Hi guys, time is about two thirty two. तो मैंने आपको लास्ट पोजीशन दिखाई थी सेलिंग की, राइट। यहाँ पे कहीं सेल ऑफ सेल कर रखा था हमने, एग्जैक्ट uh, टाइम भी देख लेता हूँ मैं आपके लिए। सोल्ड एट ट्वेल्व ओ टू। तो अगर मैं आपको ले चलूँ बारह बजे के आसपास, यहाँ पर अगर आप यहाँ पे देखो, देखो मैंने यहाँ पे सेल पोजीशन बनाई थी क्योंकि मेरे को एक्सपेक्टेड था हम डे हाई के ऊपर नहीं जाएंगे, ठीक है। तो मैंने क्या करा, प्रीवियस रेजिस्टेंस एटीन फाइव फिफ्टी की कॉल बेची, सिक्स हंड्रेड से हेज कर ली, पचास पॉइंट दूर। अब ये जो पचास पॉइंट दूर की हेज होती है ना, ये क्या करती है, जब मार्केट देखो मेरे अगेंस्ट कितने पॉइंट गई है, यहाँ से अगर मैं देखूँ तो मेरे अगेंस्ट लगभग लगभग मोटा मोटी पचास पॉइंट अगेंस्ट गई है मार्केट मेरे, ठीक है। ये पूरे पचास पॉइंट अगेंस्ट जाने में मेरे को मात्र पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का लॉस हुआ है सिर्फ। एम टी एम जो माइनस में दिखा रहा था, चार हज़ार से दो हज़ार रुपये का लॉस दिखा रहा था। लेकिन जैसे ही टूटना शुरू हुई उसके बाद ये देखो, ठीक है, वेंट अप टू ट्वेंटी सेवन और उसके बाद क्रैक देखो सीधा छः रुपये तक, कहीं पे भी रुकी नहीं मार्केट। तो क्या होता है, जब भी आप एक्सपायरी से एक दो दिन पहले या एक दिन पहले स्प्रेड्स बनाते हो और स्पेसिफिकली जब वो स्पाइक कर रही है उस साइड का छोटी सी हेज लेके आप स्प्रेड बनाओगे ना, तो वो काफ़ी अच्छा आपको रिस्क टू रिवॉर्ड देगी। देखो मेरे को मैक्सिमम लॉस गया उसने दो हज़ार रुपये, ठीक है, प्रॉफिट मेरे को वो दे गया आठ हज़ार रुपये। तो one is to four, one is to five, one is to three, ये सब कुछ बहुत अच्छा है। इसका बेस्ट पार्ट क्या रहता है मैं आपको उसमें दिखाता हूँ ऑप्स्ट्रा पे। आ, ये दूसरे अकाउंट में मेरी स्प्रेड चल रही है, सेम ही स्प्रेड डाली थी बट उसको एडजस्ट करते करते हम वो कर रहे हैं हेज, ठीक है, बट वट एवर। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि वो काम कैसे करती है। आपको स्प्रेड बनानी है, ठीक है। ये देखो आपने बन, मैंने बनाई थी एटीन फाइव फिफ्टी, बना के दिखाता हूँ एग्जैक्ट तो क्लियर हो जाएगा थोड़ा। और ट्वेंटी वन पॉइंट वन, ठीक है, ट्वेंटी वन पॉइंट वन सेल करे थे ट्वेंटी फाइव लॉट्स और हेज करा था अट्ठारह छः सौ से। अठारह छः सौ कितने की थी, अठारह छः सौ थी इलेवन पॉइंट सिक्स की, पॉइंट फाइव।
ये हमने बाय कर लिया, ठीक है। कुछ इस तरह स्प्रेड थी। तो आपको ये देख के डर लग रहा होगा कि यार चालीस हज़ार का लॉस है, दस हज़ार का, लेकिन वो चालीस हज़ार जाएगा थोड़ी, वो मैक्सिमम मैक्सिमम मतलब आप काट लेना ना, जैसे जब आपका स्टॉप लॉस है, जैसे मेरा स्टॉप लॉस था कि भाई डे हाई के ऊपर मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ इसके अंदर, डे हाई के ऊपर I don't think कि डे हाई के ऊपर मार्केट जाएगी, और डे हाई के ऊपर जाती तो मैं एग्जिट कर लेता, वो गई ही नहीं। तो यहाँ से जैसी क्रैक ली, उसके बाद देखो आप क्या क्रैक आए हैं, सीधा डंप, ठीक है। सत्ताईस से बीस, सत्ताईस से छः, एक मिनट के अंदर अंदर, एक मिनट मतलब अब देख लो स्विफ्ट मूव है, कहीं पे रुकावट नहीं, कुछ भी नहीं। तो ऐसे ये देखो चैट जीपीटी का यूज़ कर रहे हैं वो निकालने के लिए यूट्यूब के टाइटल, खाली बैठे क्या करे आदमी, राइट। तो calling it a day here, it was a good day, decent दिन, ठीक है। चार हज़ार बंद कर दिया था, बट उसी चार हज़ार को यूज़ करके और अपॉर्चुनिटी निकालने की कोशिश करी और it worked out. नहीं होता तो लगभग लगभग ब्रेक इवन या फिर एक दो हज़ार, एक दो हज़ार के PROFIT पे बंद हो जाता दिन। तो दूसरे अकाउंट में कुछ इस तरह ट्रेड चल रहा है, यही वाली ट्रेड को एडजस्ट कर करके हमने कुछ इस तरह बनाया है। ये फोर्टी फोर हंड्रेड जो दिखा रहा है इधर ऐसा, ठीक है। बाकी मैं आपको अपडेट करता हूँ जैसे भी होगा। Thank you for watching, subscribe कर देना, किसी पे कोई क्वेश्चन हो तो नीचे छोड़ देना, और uh, बाकी सारी वीडियोस बदलती रहेंगी।